नमस्ते, वेलकम, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से लक्ष्य विजय में। मैं राजेश यादव आप सभी लोगों का इस्तकबाल करता हूँ। और आज के जो डेट है वो है 9 दिसंबर। 9 दिसंबर ये वो तिथि है जो कि भारत के इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है, अपना एक अलग आ, जगह रखता है। इसको अगर याद किया जाए तो हम लोग भारत के इतिहास के परिप्रेक्ष्य यानी कि इंडियन कॉन्स्ट हिस्ट्री के कॉन्टेस्ट में अगर देखते हैं तो इस दिन आप देखेंगे कि एक महत्वपूर्ण घटना घटी थी और वो घटना थी हमारे Constituent Assembly, जिसे संविधान सभा कहा जाता है, तो Constituent Assembly की पहली बैठक हुई थी। संविधान सभा को बनाने की, वैसे तो संविधान को लेकर, संविधान सभा को लेकर बातें बहुत पहले से चल रही हैं। सबसे पहले मांग की अगर देखा जाए तो सबसे पहले संविधान को मांग रखने वाले व्यक्ति हमारे आ, कम्युनिस्ट लीडर हुआ करते थे, जिन्हें हम लोग, अगर आप लोगों को नाम याद आए तो जरा आप नाम मुझे बताइएगा, मैं एकदम से नाम भूल गया हूं, खैर कोई बात नहीं है। तो संविधान की बात 1935 से चल रही है, लगातार उसकी मांग चल रही है और गांधी जी भी और कांग्रेस ने भी समय समय पर इसकी बात, जवाहरलाल नेहरू ने भी इसकी समय समय पर अपनी मांग को उठाने का काम किया हुआ था। 1940 की बात करें तो संविधान को लेकर एक प्रस्ताव अंग्रेजी सरकार की ओर से आया था, जिसे हम लोग अगस्त प्रस्ताव के तौर पर जानते हैं, जो कि तत्कालीन वाइसरॉय या गवर्नर जनरल लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा लाया गया। लेकिन उसमें कुछ ऐसी कंडीशन थी कि उस प्रस्ताव को भारतीयों के द्वारा, चाहे वो कांग्रेस रही हो चाहे वो मुस्लिम लीग रही हो, सबने अस्वीकार कर दिया था। 1942 तक आते आते संविधान सभा की बात एक बार फिर उठी और 1942 के ही दौर में क्रिप्स मिशन आएगा। वहां पर भी कुछ ऐसे क्लॉज बना दिए गए जिसको लेकर फिर ये बात यानी अस्वीकार कर दिया गया। इवन क्रिप्स मिशन को तो लेकर गांधी जी ने एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट तक दे दिया था कि this is as like post dated cheque, ये तो अग्रिम तिथि में जारी किया हुआ चेक है। संविधान सभा और संविधान पर जो पहला बड़ा महत्वपूर्ण कार्य किया गया, जिसके बाद ये काम पूरा हो पाया, वो 1946 का दौर था। और 1946 में इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हुआ करते थे जिनका नाम था विंस्टन चर्चिल, माफ करिएगा, जिनका नाम था क्लीमेंट एटली। क्लीमेंट एटली ने पुराने वाले प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल को रिप्लेस कर दिया था 1945 के चुनाव के दौरान। तो अब सरकार है एटली की, और एटली भारत की जो समस्या है, देखो एटली तक आते आते कुछ बातें तो साफ हो चुकी थी इंग्लैंड में, और वो ये कि अब बहुत लंबे समय तक भारत को उपनिवेश बनाकर नहीं रखा जा सकता है। और ये वो दौर था जब दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में इंग्लैंड से आजादी के लिए कोशिशें शुरू हो चुकी थी, कुछ देश आजाद हो चुके थे और कुछ देश आजादी की ओर आगे बढ़ रहे थे। भारत भी उस वक्त चल रहा था। तो अंग्रेजी सरकार को ये बात तो समझ में आ गई थी कि अब बहुत लंबे समय तक शासन कर पाना भारत पर बड़ा मुश्किल है और कुछ मतलब होता नहीं, कुछ ऐसे काम कर दिए जाएँ जिससे अगर जाना भी पड़े, निकलना भी पड़े, तो एकदम से वो जो कड़वाहट रही है पहले की, उस कड़वाहट को थोड़ा कम कर, कम किया जा सके। तो क्लीमेंट एटली, अच्छा एक बात और आपको बता दें, क्लीमेंट एटली 1927 में साइमन कमीशन के साथ भारत आए भी थे। दूसरी बात, क्लीमेंट एटली जब प्रधानमंत्री नहीं बने थे, जब वो British parliament house of Commons के मेंबर हुआ करते थे, तो कई बार वो अपने मुद्दे को उठाते तो उसमें भारत की आजादी की बात हुआ करती थी। तो अब तो प्रधानमंत्री बन गए भैया, अब तो उनको ही फैसला करना था, इसलिए उन्होंने फैसला किया और इससे पहले कि भारत की आजादी की प्रक्रिया शुरू हो तो एक संविधान बनाने की बात, जिसकी मांग बहुत पहले से चल रही थी और अंग्रेजी संसद के द्वारा उस पर दो से तीन बार प्रस्ताव भी भेजे जा चुके थे, अब उसको आगे बढ़ाना था। तो भेजा गया एक आयोग जिसका नाम था कैबिनेट मिशन, और कैबिनेट मिशन के तहत अब संविधान सभा की तैयारी हुई। आप जानते ही हैं संविधान सभा के लिए फिर वो अप्रत्यक्ष चुनाव किए गए, जिनमें आ, मतलब होता नहीं इनडायरेक्ट वे में आ, लोग अपने चुनकर आते हैं, और जो चुनकर लोग आए उन सब लोगों की पहली बैठक की गई। आज 9 दिसंबर के दिन 1946 के साल में संविधान सभा जिसका चयन हो चुका था, उनकी पहली बैठक का आयोजन किया गया। तो पहली बैठक होती है संविधान सभा की 9 दिसंबर 1946। ये बैठक हुई है दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन हॉल, जिस कमरे में, जिसे वर्तमान समय में केंद्रीय कक्ष कहा जाता है, उसे अंग्रेजों के जमाने में 1946 के दौर में कॉन्स्टिट्यूशन हॉल कहा जाता था। वो इसलिए कहा जाता था कि उसी हॉल में बैठकर सभी संविधान सभा के जो सदस्य थे वो अपने अपने संविधान में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, किसको रखना है किसको नहीं रखना, उस पर बहस करते थे। इसलिए उसका नाम ही पड़ गया था कॉन्स्टिट्यूशन हॉल। तो संविधान सभा की बैठक होनी शुरू हो गई है, मुद्दे आने शुरू हो गए हैं, और इसी संविधान सभा में आप जानते हैं बहुत अच्छी तरह से आ, कई लोग महान शख्सियत के तौर में उनमें नाम आता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब का। जो चित्र आप देख पा रहे होंगे इसमें आप डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को देख पा रहे होंगे। तो बी आर अंबेडकर जो कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष बने थे, जिसे ड्राफ्टिंग कमेटी कहा जाता है, और यही कारण है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर साहब को संविधान निर्माता के तौर पर भी जाना जाता है। संविधान बनने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और जब देश आजाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद की बात करते हैं तो देश जब आज़ाद हुआ और संसद के गठन करने की बात आई कि भैया अब तो देश आज़ाद हो गया, संसद बनना है, तो आफ्टर इंडिपेंडेंस, आज़ादी के बाद ये जो हमारे संविधान सभा के सदस्य थे, यही सदस्य संसद के सदस्य के तौर पर बन गए। ये वो संसद थी जिसमें लोकसभा और राज्यसभा एक प्रकार से दोनों ही थी। वस्तुतः ये एक तरीके से राज्यसभा हो गई। संविधान सभा के जो सदस्य गए वो एक प्रकार से राज्यसभा के मेंबर के तौर पर चले गए। लेकिन अभी तो चूँकि लोकसभा का गठन ही नहीं हो पाया था, लोकसभा के गठन के लिए बड़ा जरूरी था कि चुनाव हो, तो अभी फिलहाल इसको आप लोकसभा और राज्यसभा दोनों मान लें आप, तो संसद के सदस्य के तौर पर आ गए। संविधान सभा की अगर बात करें तो इसका उद्घाटन एक प्रसिद्ध नेता जेबी कृपलानी, जो कि बहुत बड़े नेता हुआ करते थे अपने जमाने में, कांग्रेस के भी थे। और दूसरी बात कि जेबी कृपलानी जब देश का आजाद, आजाद हो रहा था तो जेबी कृपलानी कांग्रेस के तब अध्यक्ष भी हुआ करते थे। तो संविधान सभा का उद्घाटन जेबी कृपलानी के द्वारा किया गया और वहीं पर परिचय करवाया गया सीनियर मोस्ट मेंबर से, जिनका नाम था डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा से। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो कि संविधान सभा के प्रोटेम स्पीकर, प्रोटेम स्पीकर मतलब हो जाता है अस्थायी अध्यक्ष, प्रोटेम स्पीकर का मतलब हो जाता है अस्थायी अध्यक्ष, ठीक है, याद रखिएगा। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा वायसराय की काउंसिल के सीनियर मेंबर यानी गवर्नर जनरल के काउंसिल के सीनियर मेंबर रह चुके थे। संविधान सभा के लिए अस्थायी अध्यक्ष का जो पद का प्रावधान था ये फ्रांस से लिया गया, फ्रांस के संविधान से लिया गया है। प्रोटेम स्पीकर का जो पूरा का पूरा फंक्शन है वो फ्रांस के संविधान से लिया गया है। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा साहब जब उपाध्यक्ष के तौर पर, सॉरी, अस्थायी अध्यक्ष के तौर पर चुन लिए गए तो फिर उन्होंने सभी संविधान सभा के सदस्यों को शपथ दिलाने का काम किया है। और फिर आपको यह भी याद होगा कि 11 तारीख को, यानी कि दो दिन बाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को संविधान सभा के अध्यक्ष के तौर पर चुन लिया जाएगा। और वही अध्यक्ष आगे चलकर जब देश आजाद होगा, संविधान को लागू किया जाएगा, तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष, permanent speaker, permanent chairman doctor Rajendra Prasad ji Bharat के राष्ट्रपति, भारत के पहले राष्ट्रपति के तौर पर नियुक्त हो जाएँगे। संविधान सभा के जो, जिस चित्र में आप देख भी पा रहे होंगे तो जो मेज लगी है वो हाफ सर्किल यानी अर्धवृत्ताकार में है। तो संविधान सभा के सभी सदस्यगण अध्यक्ष महोदय के सामने बैठते हैं और वो अर्धवृत्ताकार पंक्तियाँ हैं जो कि लगातार आप देखेंगे तो जैसे जैसे वो आगे बढ़ती है तो धीरे धीरे करके वो चौड़ा होता है। संविधान सभा में अगर बात करें तो 207 सदस्य, जिनमें 9 महिलाएँ भी शामिल थीं, और इन सभी लोगों ने मिलकर संविधान को अंतिम रूप दिया। फिर आप जानते ही हैं उन्नीस सौ उनचास में 26 नवंबर के दिन संविधान को स्वीकार किया गया और फिर उसके बाद 1950 26 जनवरी को इस संविधान को लागू कर दिया गया 1950 वाले साल में। इसी तरह से अगर 9 दिसंबर की घटना को और याद करें तो एक महान क्रांतिकारी, एक महान नेता, महान स्वतंत्रता सेनानी राव तुलाराम जी का जन्म हुआ था। आज ही के दिन 1825 के साल में वर्तमान हरियाणा का एक गाँव है जिसको रेवाड़ी कहा जाता है वहाँ पर। रेवाड़ी ध्यान रखिएगा, रेवाड़ी एक बड़ा महत्वपूर्ण जगह है। रेवाड़ी ने कई एक महान लोगों को भारत के इतिहास में जगह दिया है। Rao Tularam Singh तो है ही हैं। अगर इनसे पहले की बात करें तो शेरशाह सूरी के जमाने में चले जाइए और आपको एक नाम याद आएगा हेमू का। हेमू जो कि हेमचंद्र विक्रमादित्य के नाम से जाना गया और पानीपत की जो दूसरी लड़ाई जिसमें अकबर का सामना होगा, तो हेमू भी इसी रेवाड़ी से ही ताल्लुक रखते हैं। तो रेवाड़ी वो जगह जिसने देश को कई महान महान नेताओं को दिया है। और आज भी अगर मैं बात करूँ तो रेवाड़ी से कई एक महान खिलाड़ी, कई एक बड़े बड़े खिलाड़ी हैं जो कि कई अंतर्राष्ट्रीय पदकों को, स्वर्ण पदक को प्राप्त कर रहे हैं। तो राव तुलाराम जी का जन्म हुआ और अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति वो इस इलाके के, अच्छा जो राव नाम है ना, राव जो आप लोग पढ़ रहे हैं, ये बेसिकली इनके पूर्वजों की उपाधि है। राव, ये पहले होता क्या था कि राजा महाराजाओं के दौर में जो सामंत होते थे उनको अपने प्रिय सामंत के तौर पर मानते हुए जिनको सबसे ज्यादा काबिल माना जाता था उनको राव दिया जाता था। तो ये उपाधि थी जो धीरे धीरे चलती चली गई। तो राव तुलाराम जी एक तरीके से अगर कहा जाए तो भारत का जो प्रथम स्वतंत्रता संग्राम है, जिसे हम लोग रिवोल्ट ऑफ 1857 कहते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी कहा जाता है। और ये नाम लिया था विनायक दामोदर सावरकर जी ने अपनी किताब जो कि उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति प्रथम स्वतंत्रता संग्राम टाइटल से लिखा था। एक ऐसे शख्स जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पे बड़ा जबरदस्त प्रकाश डालने का काम किया था, विनायक दामोदर सावरकर जी बहुत बड़े नेता, एक जमाने में उनका अपना ही एक महत्व था, आज भी है, ऐसी बात नहीं। तो इस क्रांति के समर्थकों में से, प्रमुख नेताओं में से हुआ करते थे राव तुलाराम जी। और जो उन्होंने साथ दिया क्रांतिकारियों का, जो उन्होंने साथ दिया अंग्रेजी सत्ता के विरोध करने वाले सैनिकों का, इसी वजह से आगे चलकर उनको हरियाणा के राजनायक के तौर पर, राजनायक मतलब एक प्रकार से राजाओं का नायक, एक प्रकार से अपनी प्रजा का नायक, तो उनको राजनायक के तौर पर याद किया जाता है, जाना जाता है।
अठारह की क्रांति जब आगे बढ़ती है तो दिल्ली और दिल्ली के तत्कालीन मुगल बादशाह यानी भारत के तत्कालीन मुगल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र और उनकी सेना भी इसमें शामिल है। तो राव तुलाराम जी दिल्ली और दिल्ली में अठारह की क्रांति में शामिल सैनिकों को अपना सैन्य बल यानी अपने सैनिक, धन बल यानी पैसा और युद्ध की सामग्री। अब युद्ध की सामग्री में तलवार है, भाला है, गोली है, बंदूक है, ये प्रदान करते थे ताकि वो इस युद्ध को जारी रख सकें, इस अंग्रेज़ों की लड़ाई को जारी रख सकें। अगर उस जमाने में राव तुलाराम जी जैसे और कुछ नेता मिल गए होते तो शायद हम जो पढ़ते हैं भारत के इतिहास में कि भारत आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में तो ये शायद इतिहास बदल गया होता अगर सब लोगों ने साथ दिया होता। तो हम कुछ ऐसा पढ़ रहे होते कि अठारह सौ सत्तावन यानी आज से उन्नीस सौ सैंतालीस से नब्बे साल पहले ही भारत आज़ाद हो जाता। शायद इसी बात को ध्यान में रखकर विनायक दामोदर सावरकर ने भारत का पहला स्वतंत्रता संघर्ष भी बोला। वो एक अलग बात है कि उनके अलावा किसी और ने नहीं बोला, लेकिन जिस सोच के साथ सावरकर जी किताब को लिख रहे थे वे एक प्रकार की लड़ाई तो थी, एक प्रकार के अंग्रेज़ी सत्ता के चंगुल से निकल बाहर करने का प्रयास ही तो था। साथ ही साथ अब राव तुलाराम जी को यह बात तो पता थी कि अंग्रेज़ी सत्ता इतनी बड़ी है कि इसको निकालने के लिए, इसको खत्म करने के लिए हमें अन्य शक्तियों की भी मदद लेनी पड़ेगी। यही कारण रहा कि राव तुलाराम जी ने अंग्रेज़ों को भारत से निकालने के लिए ईरान और अफ़गानिस्तान के शासकों से भी मुलाकात की। ईरान और अफ़गानिस्तान के शासकों से क्यों मुलाकात की? तो ईरान और अफ़गानिस्तान से बड़े पुराने रिश्ते हैं। अगर आप देखेंगे तो ईरान आ, हम लोग अगर एंशिएंट हिस्ट्री में चले जाते हैं तो ईरान के कई सारे राजा भारत की ओर आए। ठीक है कि उन्होंने आक्रमण किया, फिर वो आगे चलकर उनके जो वंशज है वो रह गए। अफ़गानिस्तान की अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान पड़ोसी है और ये अफ़गानिस्तान वही अफ़गानिस्तान है बच्चों जहाँ से 1915 तेहा 1914-15 की अगर मैं बात करूँ तो 1914-15 में राजा महेंद्र प्रताप जी होंगे जो कि अफ़गानिस्तान के काबुल में रहकर भारत की पहली अस्थायी सरकार तक का गठन करने वाले हैं। तो चूँकि पुराने रिश्ते हैं ईरान के साथ भी और अफ़गानिस्तान के भी, इसी वजह से राव तुलाराम जी ने यहाँ के शासकों से मुलाकात किया, मदद करिए ताकि हम अंग्रेज़ी सत्ता से मुक्त हो सकें। तो 9 दिसंबर के लिए हम लोगों के जो महत्वपूर्ण एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से जो इंपॉर्टेंट घटनाएँ हैं वो मैंने आपके साथ शेयर किया। उम्मीद करता हूँ सेशन आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अच्छा लगा, पसंद आया तो इसे आप लाइक कर दें, शेयर कर दें और मैं देखिए आप लोगों से बार-बार गुजारिश करता हूँ इस बात की कि सब्सक्राइब जरूर कर दें।
चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और चैनल को जब सब्सक्राइब करें तो ये जो bell icon है, इसको ज़रूर पुश कर दीजिए, क्योंकि इससे आपको मेरे वीडियोस का और मेरे लाइव क्लास का, मेरे वीडियोस का और मेरे लाइव क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। फ़िलहाल मैं आपको एक इंफॉर्मेशन लाइव क्लास से जुड़ी दे दूँ तो मैं मंडे मंडे यानी कि सोमवार, मंडे, वेडनेसडे वेडनेसडे यानी कि बुधवार, फ्राइडे यानी कि शुक्रवार को क्लास ले रहा हूँ, जिसमें फ़िलहाल अभी मैंने एंशिएंट हिस्ट्री और इंडस वैली सिविलाइजेशन से शुरुआत किया है। तो मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को, और ये क्लास होती है शाम को पाँच बजे, ये क्लास होती है शाम को फाइव पी एम पर। अच्छा, अभी इतना ही नहीं है, ये क्लास शाम पाँच बजे संडे को भी होगी, ये संडे को भी होगी, लेकिन संडे को हम जो मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे में जो टॉपिक पढ़ेंगे, उस टॉपिक का, उस टॉपिक का, ओ स्पेलिंग गलत हो गई है, उस टॉपिक का टेस्ट होगा, उस टॉपिक का टेस्ट होगा और टेस्ट आपका एमसीक्यू फॉर्म में होगा, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में होगा, ठीक है ना। जैसे जैसे, और एक मैं आपको और इंफॉर्मेशन दे दूँ, जैसे जैसे हम लोग टॉपिक को और पढ़ते चलेंगे, मैं कुछ और वीडियोस भी आपके सामने लेकर आऊँगा, तो हम लोग एमसीक्यू के साथ साथ जो लॉन्ग आंसर है, जिसे मुख्य परीक्षा में लिखा जाता है, उसके लिए भी आप लोगों को क्वेश्चन देना शुरू करूँगा। आप लोगों को सवाल दूँगा, आप लोग अपने सवाल को, अपने आंसर को लिख करके इस टेलीग्राम पर, telegram channel पर या इस मोबाइल नंबर पर जो कि मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ पर शेयर कर देंगे। और वहाँ पर जब आप शेयर कर देंगे तो मैं आपके मेंस के आंसर में क्या कमियाँ रह गई हैं, किन चीजों को और सुधार करना चाहिए, वो भी बताऊँगा। लेकिन अभी नहीं, थोड़ा इत्मीनान से करते हैं, धीरे धीरे चलते हैं। अचानक से भागने पर पैर के लड़खड़ा जाने या ठोकर खा जाने का डर रहता है और स्पीड बढ़ जाने के बाद ठोकर खाकर गिरने से बहुत कुछ गड़बड़ हो जाता है। तो शुरुआत अभी धीमे धीमे करते हैं, लेकिन जल्दी ही हम लोग अपनी स्पीड को, अपनी गति को बढ़ाएँगे। लेकिन वो गति बढ़ाने के लिए आपको साथ और सहयोग देना पड़ेगा और साथ और सहयोग सिर्फ इतना है कि आप चैनल को ज्यादा से ज्यादा संख्या में सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा संख्या में इकट्ठा हों और अपने क्लासेस को, अपने चैनल को और कई सारे वीडियोस जो कि आपके नॉलेज के इन्हेंस करने वाले हैं, उनको मैं बढ़ा सकूँ। तो मुझे मजबूत करिएगा, मेरे हाथों को मजबूत करिएगा बाय सब्सक्राइब द channel. तब तक के लिए आप सभी लोगों को नमस्कार करता हूँ, धन्यवाद है आप सभी लोगों को और ढेर सारी शुभकामनाएँ हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, खुश रहिए, मस्त रहिए, खूब आगे बढ़िए, ढेर सारी शुभकामनाएँ।